तो है लो गाई वेलकम बेक तो दे चैनल तो आप सबको पता होगा हमारा एक्जाम काफी ख्लोज है तो मैंने चालू कर दिया है और आप में मॉक टेस्ट की जगां जादा देने चाहिए क्यूंकि में में मॉरी बेस्ट जो होते हमारे एक्जाम रेलिवंट होते है एक दम पै 13 जुलाइ 2021 का शिफ्ट वन का पेपर था टेस्ट बुक का यह जो है मौक है 239 इसमें मेरी रैंक आई है लगबग 82,000 लोगों ने एक्जाम दे दिया है 90.25 मेरा स्कोर रहा है आउट ऑफ 1099 मैंने अटेंप्ट करें थे बस एक मेरा कॉंट में मुझे आया नहीं वो मैंने का थ संटाइल तो आगे देखते हैं इंग्लिश में मेरे 25 स्कोर रहा 30 मैंने अटेंप्ट करें थे चार गलत्ते इसमें मैं आभी आपको दिखाऊंगा भी मेरे क्या गलत्ते और मैंने क्या गलत्ते हैं कर यह पूरा डिटेल्ड एनलेसिस होगा और उसके बाद मैं आपको टिप प्लस ला सकते हैं तो इस वीडियो से जुड़े रही है वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए तो अभी देखते हैं तो इसमें मेरे 25 इंग्लिश म सब्सक्राइब करें चार कुशन गलत हो गए 16 मिनट लिए तो मैंने इसमें आराम से किया था वैसे पेपर इजी था एंग्लिश का थोड़ा पैरा जंबल हलके से ट्रिकी थे लास्ट में मेरे दो गलत हुए वहीं मेरे को डी सीए बी लग रहा था और डी सीए इबी था शा इसमें थोड़ी लैंग्वेज भी गलत दे रहे कि थी मेरे साब से उसकी यह मैंने थोड़ा गलत समझा और थोड़ी गलती होगे यह भी दिखाऊंगो भी आगे रिजनिंग मैंने सारे के सारे साहीते है 100% अक्यूरेसी थी 17 मिनट से भी पहले मैंने अपना जो रीजनिंग तो उससे 9 marks extra है which is okay not very good but it's still good तो अगर chapters वगर है मैं आभी आपको भी दिखा देता हूं कि average और वो क्या रहा था तो मेरा 90.25 score रहा टॉपर जो first rank था उसके 100 out of 100 था इसमें किते लोगों के इसमें तीन लोगों तो 100 भी score किया very good which is और average इसमें जो रहा वो 49.5 के around बैटा है मतलब वही 50 के आसपस का average रहा है जो कि इतना ही रहता है लगबग 80 परसंट एकुरेसी ठीक है 53 करे वही नॉर्मल जो रहता है वही था सब्सक्राइब काफी जीदा इसमें आपका लगबग लगबग यहां पर 15100 बच्चे लगबग यहां पर लाए कर रहे हैं जो कि एवरेज को रहता है 55 से लेके 77 नहीं मतलब वही 50 से लेके 75 के around बीच में जो है वो जात्तर बच्चे ही है इससे नीचे वाले रेस से हो जाते हैं और यह जो बच्चे हैं जो आपको यह एरिया दिख रहा है यह वाला सेक्शन मतलब जो 75 से लेकर 100 के बीच में स्कोर कर रहे हैं यह बच्चे बिल्कुल कंफर्म है कि एक्जाम निकालेंगे एक्जाम क्लियर करेंगे बिल्कुल 100% शौर है इनके बारे में अब पेपर के दिन कुछ गलतियां हो जाती है मिस्टेक्स हो जाती है तो अलग बात है पर यह बच्चे जो हैं वो बिल्कुल कंफर्म है कि निकल जाएगा क्योंकि लग बग 5,000 प्लस वेकेंशी हैं आपके 50,000 से 60,000 बच्चे को चांटा जाएगा और जो इतना अच्छा स्कोर कर रहे हैं इमानदारी से अब कुछ लोग पॉस वगरा करके भी कर रहे हैं पता नहीं क्यों ऐसा करते हैं मॉक्स में पर उनको अटा दें तो यह बच्चे लगवालवा सब क्लियर हो जाएंगे बागी स्टेट वगर भी डिपेंड करता है जैसे मेरा अच्छी अगर आप अगर आप यहां कर रहे हैं तो आप अपना स्कूर यहां है तो यहां से यहां कैसी पुछ कर सकते हैं अभी अगर यह मेरा सब्सक्राइब दो मेरे इंग्लिश में ज्यादा गलत नहीं होता है है वैसे ज्यादा ठीक था कि अभी तक जितने प्रिवेस एक्जाम गए उनमें भी एक गलत था एक में दो गलते तो यही अच्छी रहती है आप नाम नहीं लोंगा है हमारे इंडिया में दो तीन राइटर जिनकी बुक्स में मिस्टेक्स होती है तो वैसी बुक नहीं बट अगर आप अच्छी बुक्स पढ़ रहे आप अच्छे कोशन पढ़ रहें तो आपकी दीरे इंग्लिश वैसी इंप्रूव होने लग अंगे को चुनके भी और यहां पे भी मैंने ब्लुंओ अग्रे में आपको बताया है कि मेरे को यह जो आपलाया यहां जब एक पार लोग च्छे पहुझे हिंगोत होती है में परते आप शोते 이ाद्टत और और रह सभीर पर तो हमतर में पहुत का पर को сделख़ होता है और ऑगर एक पेटन गलत हुआ जिस इनके गुरुप बनाते हैं तो हम ऐसे बनाते हैं दीसी एक सांध अएक बाइज पीछे ऐसे उसकता है तो आपके पांचों सही हो यह पांचों गलत तो यह वायर सांध है तो आपको नहीं समझ आ रहे हो तो इसको अटेंट ना कीजिए कि यह गिरने से अच्छा है कि आप छोड़ दें पर मेरे पांच उसे होंगा मैं अटेंट किया तो तो जो कि ठीक है पर जो कि अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है तो इसको अगर आपको गलत होगा तो एक ही सवाल गलत होगा बागी कौंट पर बढ़ते हैं आगे यहां पर मेरा इसे मैं ब्लेंडर ही काऊंगा वैसा क्योंकि मैंने इसको 40 और 57 लिया 97 ता सब सहीधा और मैंने इसको 83 पढ़के 96 लिया सब्सक्राइब आपको भी बताया कि मैं इसमें सोच रहा था कि सी से 20 लार्ज वाला था कुछ था मीडियम लार्ज तो मैंने सी की जगा ओवरॉल का ले लिया था स्मॉल पीजा मैं सिर्फ सी का लेना था कि 20 परसेंट है और मैंने ओवरॉल ले लिया तो मेरा कि अद्ध यह ले लिया जो कि नहीं लेना चाहिए तो पर मॉक होते हैं तो आप यह कर लेता है यह जो को ऑविसली कर देता और मॉक में अब कभी कई तुका अच्छा लगता लगा ना जो कि नहीं करना चाहिए आपको अपनी अंदाज़ा सब्सक्राइब कर सकते हैं और मैं वैसे अभी आपको आगे बता हूं कि कैसे करना सौल पर मैं वह तरीका यूज नहीं करता हूं मैं डारेक्टली आगे बढ़ता रहता हूं अगर बीच में कोई मिस लेने जिखते हैं या डारेक्शन सेंस ऐसे कुछ दिखता तो उनसको स्क कि सारी होती है मैं 30 से पैदे स्कूशन के आसपर पहुंच जाता हूं तो फिर मैं यह नहीं करता पर अगर आपको लग रहा है आपकर रीजनी में स्कॉर कमार रहा है तो मैं उसके लिए आपको आगे बताऊंगा तो यह मैंने दो मिनट के आजपस मैं बना ली थी पॉसल औ तो इसमें मैं एक मिनट की सिंड लगे जब कि अवरेज 14 सिंड ता पर ऐसा नहीं है मैं एक बार में सारे कोड निकाल लेता हूं यह काफी जी हो जाता है मैं अगर आपको चाहिए कोडिंग डिकोडिंग की और ट्रिक तो बताऊं मुझे एक मिनट की सिंड आप आगे देख तो यह वाला तरीका मेर को अच्छा लगता है इसमें गलत होने के चांस भी कम रहते हैं फिर यह नॉर्मल नंबर सीरीज वगए रहते हैं फिर यह वाली पजल थी एक मिनट 44 सिंड आवरेज थी मैंने एक मिनट काफी पजल थी बिल्कुल बेसिक अगर अगली पजल देखे लगे दो मिनट 16 अवरेस थोड़ा अवरेस से पीचे बड़ आपके पास था टाइम हो तो क्यों रिस्क लेन आपको फिर गलत होने के चांस बढ़ जाता है नहीं तो और फिर यह क्या था फैम ली डिलेशन था ब्लड रिलेशन अच्छे लास्ट में करे था मैंने काफी टा सब गया था मत दिखने आपको गिसमा आता है तो अगर आप जयाएं तो काफी पीछे हूं यह तो काफी जल्दि कर ले रहे थे पर आप यहँनी समझ ऐत भी तो करते हैं हैं बहुत सारे लोग आपर मैं अभी कोई बताऊंगा जिसमें 11 सिकंड है तो 79 परसेंट करेक्टली है तो ठीक है पर अगर कहीं क्या आंसर करेक्टली के परसेंटाइल भी का में 59 है तो यहां तीरा सिकंड इसका मतला आथ हुने तो छोड भी दिया होगा गलत मार कर दिया सकते हैं को ऐसे बहुत बड़ा दिक्कत भी नहीं है मेरे साब से अब मैं आपको आगल पीपीटी पर दिखाता हूं कि कैसे आप अपने मार्क बढ़ा सकते हैं तो यह हाव तो स्कोर 80 प्लस एक्षामिनेशन से अगर फिर से वीडियो को लाइक जरूर कीजिए आगे बढ़ पर यही मैंने पहले वीडियो बना रहे हैं जिस पर अभी तक 13-1400 व्यूज आ चुके हैं बहुत अच्छी वीडियो थी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला काफी लोगों ने उसमें यह भी कमेंट किया है बादने मतलब बहुत नहीं बोला कि बहुत अच्छा था कमेंट पर अगर आप जनरल है तो नहीं होगा पर आपके मार्स बढ़ रहे हैं इसे यह बहुत सिंपल बेसिक तरीका है जो कोचिंग में तो बिल्कुल नहीं बताया जाता मेरे साब से और ओनलाइन भी टीचर्स ने बता रखा है पर लोग इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं पह बनाने पड़ेंगे आपको बनाने पड़ेंगी अगर आपको लग रहा है कि आपको फ्लॉर बेस्ट बजाए कि आपके सीटिंग अर्रेंजमंट जिसमें और आप नहीं है तो आपको जो एक उपर एक नीचे वाले टाइप होते हैं चार बंदे कहीं ऊपर देख सकते हैं उनको पहले कीजिए जो मैंने बताया veaspid रिजरेंग वांट होथा तो पहले स्पीड मेज्ट कीजिए यह मन्हीं नमबर सीरीसमें मेंनीसिंग रॉंग नमबर थोड़ा बात नहां कर सकता हैं पहली सब्सक्राइब थे इसे किजे फिर किल्कुल यह सबसे हर बार इतनी आते हैं अभी तक जो मारे प्रिभिज पेपर वह उन में उनमें भी दस इरिपमेटिक आएं तो दस अरिपस्तीक आएंगे उन प्रित्मेटिक को सौल कर लिए बाद में सबसे बाद में क्योंकि डिया हो जाता है अगर आपको वह लग रही है तो वह पांच चूड जाएंगे और आपका कौंड का सक्षिन हाड था एकूरेसी रखिए तुक्य मत मारिये गलत मत कीजिए स्पीड के चक्कर में एकूरेसी मत कोई है क्योंकि अच्छी तो नहीं है कि आपके जादा माक्स है तो आके जुड़ेंगे सब्सक्राइब कीजिए तो उसका यूज कीजिए तो उसका यूज कीजिए फिर अपनी स्ट्रेंथ और वीक्नेस पर ध्यान दीजिए क्यों भी एडवाइस मतलब ओनलाइन को टीचर बोला जैसे मैं नहीं बोला तो मेरी एडवाइस को अगर आपकी पजल स्ट्रॉंग है मैंने बोला सिलोज कीजिए आपको सिलोजिसम में ज्यादा टाइम लगता आप पजल जल्दी बनाते हैं तो पजल जल्दी पजल पहले आपको रीडिंग कॉंपेशन आपको लगता कि वहीं से आपको मांक्स आता है आपको इस प्रॉंग टॉपिक्स को पहले कीजिए पिर बीसी वाइल अटेंप्टिंग मॉख से एक कमींग जो मैं भी बहुत बार करता हूं कि चलो मॉख ही तो है राम से कर लेते हैं पर 90% मॉ विकर 15% में ऐसा होता है कि वह भी खासकर चेप्टर वाले मॉख में कि चलो 10 मिनिट खाली बटें मॉख लगा लिया वरना अगर आपको मॉख देना तो आपको एक घंटा देड़ घंटा अट-लीस होना चाहिए कि आप आधा गंटा अनलेसिस कीजिए तुरंट कीजिए बा लाइट लाइट लगाता हूं जब लाइट वीडियो शूट करनी होती है अब यदिसमाले कीडिया नहीं और यहां सपर मैं टाइम सब्सक्राइब करना करेंश टाएव होता है ऐसा काफी बार होता है कि मों को करना पड़ता है जैसे मेरगों कभी अचानक से कुछ कउम करने पड़ता है आपको कुछ हम पर हर बार मत कीजिए कभी आपने दो तीन मौक कि उसमें आपको एक मैं कौंट सेक्षिन पॉस करना पड़ेगा ठीए आप छह बार कॉंट सेक्षिन पॉस मत कीजिए उसी टेस्ट में कि चैप्टर वाइस बॉक तभी जीज़ब आप चैप्टर कंप्लीट कर लें और चैप्टर कंप्लीट कर ले अब चैप्टर और मौड रहें तो कम उसके सबुसकी कि आपको पता नहीं लगेगा कि आपका क्या रेट है कि आप कैसा सौल कर रहे हैं और यह एक्जाम में माइंड कैलकुलेशन बहुत जरूरी है वैदिक मैस अब भी तो पेपर के पहले नहीं ले सकते वरना मैं वैदिक मैस का एक कोर्स जरूर लीजिए ऑनलाइन बहुत टीच और हजार सब्सक्राइबर पर मैं भी हो जाएंगे तो थाउजांड सब्सक्राइबर स्पेशल वीडियो देड़ घंटे की वैदिक मैस की कम्प्लीट लागों जो से आपका पूरा कवर हो जाएगा एटलीस एक लर्क लेवल का हो जाएगा देड़ दो घंटे की वीडियो उसको अच्छे से देखिएगा और हजार सब्सक्राइबर हो नहीं वाले हैं तो इस सब्सक्राइब पर या फिर अगली बार के जो हम एक्जाम है वगरह में काफी अच्छे से उस करेंगे बेसिक क्लेशन के लिए पर यूज मत कीजिए माइंड में करने की कोशिश कीजिए लग क्या करते हैं अटेंप्ट करते हैं अनलाइस करते हैं और रिवाइस तो करी नहीं रहे हैं लोग फिर बोल रहे नंबर नहीं आ रहे हैं यहां पर कुछ गलत करोगे अब आपको समझ नहीं आया कि यहां पर मैंने क्या गलत करा तो आप रियल एक्जाम में भी गलत करोगे जब हम पहली बार कोई मौक देते हैं अब तो काफी मौक देले होगा बैंकिंग एक्जाम से रिलेटेड मैंने अटली सो सो दो सो मौक दे लिए होंगे बहले अच्छान प्लस नुमबर होगा अगर जोड़ने तो तो कुछ तो सीख मिलती है पहले काफी गलती होड़ती जब मैंने स्टार्टिंग में आरार भी क्लर के टाइम किया था मैं असी में से पचास साथ कोशन बनार था आज बहुत अच्छा स्कोर आ रहा उसके मुकाबले बहले यह एक्जाम निकलेगा अगला निकलेगा कुछ अपना कुछ होगा आप नंबर इंक्रीज कर रहे हैं आपके मार्क्स इंक्रीज होंगे आप कुछ नया सीखेंगे अगर आप अपनी मिस्टेक्स अनलाइस करेंगे तो आपको स्पीड बढ़ानी आपको समझ आ जाएगा कि मेरे को अच्छा स्पीड वीक आ रही है या इस क पज़ेश सही है यह बस तुक्का लग गया ना कि आपको लगा जिसे defendant आया है था आपको लगा defended में लास्ट में डबल डी आ रहा इसलिए के लते हैं पर असलियत में कुछ और के ती थी कौशन में है यह ना काफी बाल हमको लगता है कि हमने सभी चीज मार करी है इसलिये सह लिए पर इंग्लिश में बहुत बार ऐसा होता है कि हमने कुछ और सोच के इसको मार किया होता है वो सही हो जाता पर आंसर असलिए तुम कुछ और होता है ठीक है और यह लाइन है मेरी कि 4 देना है इस बार आपने एक्जाम 40 देना फिर रुकना नहीं है और अगर रुक जाओगे तो रोना नहीं है पर नहीं रुको गए अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहां पर कुछ वीडियो के अब लिंक आ रहे होंगे उन वीडियो को भी जाके जरूर चेक कीजिए यह जो मैंने टॉक टिप्स दी और डीटेल में भी है कुछ मैं अपना सेल गिवन डालूंगा और अगर भगवान की दिया से में क्वालिफाय हुआ तो इंटर्व्यू का भी डालेंगे वीडियो आती रहेंगी वीडियो नहीं रुखेंगी बहुत सारे एक्जाम हमारे लाइन अप हैं सब के लिए वीडियो आएंगी तो चैनल से जर सारे एक्भास का तो रहेंगे वीडियो ऑुटार और उनन्मा से एक्वारो स्वासल का